Hello everyone, so welcome back to another video. तो जैसे कि आप सभी को पता है कि आज आपका JSA that is junior statistical assistant के एग्जाम का डे नंबर थ्री था, तो आज हम आपके लिए उसके लिए एनालिसिस वीडियो लेके आए हैं। हम इधर देखेंगे कि आज के एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए, कौन सा कंपोनेंट थोड़ा डिफिकल्ट था, कौन से कंपोनेंट से किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए और क्या आपका इसमें पास स्कोर जाने वाला है। तो अगर आज के एग्जाम की सबसे बड़ी बात जो रही, तो इधर आप इधर कमेंट सेक्शन में पढ़ सकते हो कि आज के एग्जाम में सबसे ज्यादा क्वेश्चन मैं आपको बता दूं आपके इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से पूछे गए हैं, यूएन के रिलेटेड पूछे गए हैं, यूएन के हेडक्वार्टर के बारे में पूछे गए हैं। तो इधर आप देख सकते हो मुझे रिसेंटली एक कमेंट आया था, ये आप सभी का प्यार है जो मैं आगे लेके जा रहा है। अ, मेरे, अ, आज मेरा jsa के एग्जाम था, thank you, thanks a lot sir. कल मैंने आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का लेक्चर देखा, तीन मार्क्स मुझे पक्के हो गए, but only because of you, thank you very much. देखो ये आप सभी का प्यार ही है, मैंने आप सभी को जो मैं वही कंपोनेंट कराता हूँ जिसके रिलेटेड आपको क्वेश्चन आने के सबसे ज्यादा चांसेस होते हैं। जितना मेरे पास टाइम होता है मैं उसमें कोशिश करता हूँ कि आपके लिए बेस्ट से बेस्ट, बेस्ट से बेस्ट कंटेंट आप तक पहुंचाया जाए। तो आप देख सकते हो कि आपको आज जब हम इधर अभी डिस्कस करेंगे किस तरह के क्वेश्चन पूछेंगे, आप उधर अपने आप देख सकते हो कि यूएन के रिलेटेड, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के रिलेटेड बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछेंगे उनके, आप एसडीजी गोल्स के बारे में क्वेश्चन पूछेंगे आज मैं आपको बता। तो बात करते हैं कि इसमें कितने सात कंपोनेंट्स है, that is GK जो पंद्रह मार्क्स है, जीके ऑफ जे एंड के दस नंबर के, स्टैट्स की अगर बात करें पच्चीस नंबर के, इकोनॉमिक्स पच्चीस की है, कंप्यूटर पंद्रह की, आईटी पंद्रह की, मैथ्स पंद्रह के। आप सभी को पता है कि लास्ट टू डेज से इकोनॉमिक्स बड़ी मुश्किल आई थी, तो आज भी मुश्किल ही रही है, डिफिकल्ट टास्क ही रहा है इकोनॉमिक्स का। मतलब एक दो क्वेश्चन थोड़ा इजी भी आए कह रहे हैं, लेकिन आज के जो एग्जाम की मेन बात रही इकोनॉमिक्स के, कह रहे बच्चे कि आज हमें इकोनॉमिक्स में प्रैक्टिकल, अ, क्वेश्चंस भी पाए गए। तो ये भी आपने ध्यान रखना है कि इकोनॉमिक्स थोड़ी डिफिकल्ट होती जा रही है, तो इकोनॉमिक्स से आपको उधर प्रैक्टिकल क्वेश्चन मिले हैं। स्टैट्स की बात करें तो मॉडरेट और डिफिकल्ट के बीच में रही है, स्टैट्स ईजी भी नहीं थी, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चंस के मॉडरेट लेवल के थे। और जो आज जीके विद जे एंड के थी उस वो आप कह सकते हो टू इजी टू मॉडरेट थी। तो जीके ऑफ जे एंड के जो थी वो इजी टू मॉडरेट थी। और कंप्यूटर में आज भी मैं आपको बता दूं, आज भी तीन क्वेश्चन अराउंड आप एस टी, इतना कह सकते हो कि तीन क्वेश्चन आपको फुल फॉर्म के ऊपर आए हैं। तो मैं अभी भी बोल रहा हूं, अगर आपका जब भी एग्जाम है एक दो दिन लगा के आप फुल फॉर्म जरूर याद कर लीजिए, हर एक एग्जाम में आपको मदद करने वाली है। तो आपको इधर मैं बता दूं। और मैथ्स की बात करें तो मैथ्स का थोड़ा सा लेवल थोड़ा बड़ा है, तो मॉडरेट तक रहा है मैथ्स का आपका। और आईटी आज भी डिफिकल्ट रही है, मतलब कि कल जैसा एग्जाम था उसी तरह से रहा है। तो आज, अ, का लेवल और कल के जो एग्जाम का लेवल था थोड़ा, अ, सेम ही रहा है, आपको मैं बता दूं। बस और बस चांसेस ये हैं जो जी, जी के सिंपल जो जीके है जिसमें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है वो भी थोड़ी इजी पूछी गई है, क्योंकि हेडक्वार्टर्स पे क्वेश्चंस आए हैं, यूएनसीईडी के ऊपर आपका आया है, यूएन के ऊपर है उसका हेडक्वार्टर काम है, एसडीजी के गोल्स कितने हैं, एसडीजी, कौन से ईयर तक आपने अचीव करने का टारगेट रखा गया, इस तरह से क्वेश्चन पूछे गए हैं। और जीके विद जे एंड के जो है वो भी नॉर्मल आई है, आप कह सकते हो कि मॉडरेट तक लेवल आया, कोई डिफिकल्ट लेवल नहीं गया। तो इधर चलो क्वेश्चन डिस्कस करते हैं किस तरह के क्वेश्चन आए हैं।
तो ये मैंने स्क्रीनशॉट लिए जो मुझे मेल आए थे। पहले पूछा गया विलेज ऑफ मिल्क, सभी ने बताया कि विलेज ऑफ मिल्क बड़ा पूछा गया आज, हर, पता नहीं शायद से फर्स्ट शिफ्ट में आया हुआ है village of milk, that is दूध पत्री जिसे बोला जाता है, दूध पत्री बड़गांव, तो इसका आंसर बड़गांव डिस्ट्रिक्ट गिना गया है विलेज ऑफ मिल्क। फिर विलेज ऑफ किंग के बारे में पूछा गया है, that is land of king पूछा गया है। तो लैंड ऑफ किंग आप सभी को पता होना चाहिए, इसके नाम ही राजौरी, that is Rajpuri जिसे नाम बोला जाता है, तो इसका आंसर रा, राजौरी डिस्ट्रिक्ट था। अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम पूछी गई, डीएसएस की फुल फॉर्म पूछी गई। जो डीएसएस की देखो मैंने आपको बोला कि कंप्यूटर की फुल फॉर्म तो अच्छी तरह याद कर लो, तो डीएसएस की जो अगर फुल फॉर्म की बात करें तो डीएसएस की फुल फॉर्म हमारी आ जाती है that is decision support system. फिर आगे हम बात करें तो इधर pointing devices of joystick, mouse, light pen, इसके बारे में पूछा गया, how many virus of computer, fifth year plan के बारे में पूछा गया, और कोविड के रिलेटेड आज क्वेश्चन थोड़े पूछे गए हैं, आपको मैं बता दूं। तो assembler convert the machine language और हेडक्वार्टर ऑफ यूएन के बारे में इसमें पूछा गया। तो यूएन का आप सभी को हेडक्वार्टर पता होना चाहिए, मैंने आप सभी को बताया that is in New York, तो न्यूयॉर्क इसका आंसर है। तो दूसरे स्लाइड पे चलते हैं, जो ये एक और मैसेज आया मुझे, तो इन्होंने मुझे जो बताया है that is full form of DRAM, ठीक है, डी आर ए एम। तो डी आर ए एम की आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए, मैंने आपको कराई भी हुई है, that D R M is stand for the dynamic random access memory, ठीक है। और रैम तो आपको रैम की तो फुल फॉर्म पता है, लेकिन डी में थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है, तो डी स्टैंड फॉर, इधर आपका डी स्टैंड है डायनेमिक। तो अगला पीडीए की बात करें तो पीडीए की हमने फुल फॉर्म की है, that PDA stand for the personal, ठीक है, पी, पी का फुल फॉर्म होती है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट, ठीक है, पीडीए की फुल फॉर्म होगी। फिर बात करें ऑस्कर अवार्ड इज फेमस, और ये भी मैं आपको करा चुका हूँ, आपने अगर मैं अवार्ड्स के ऊपर पढ़ा हुआ है, JKSSB एसआई के लिए हम पढ़ रहे हैं, तो ऑस्कर अवार्ड जो आप सभी को पता है कि फिल्म इंडस्ट्री के रिलेटेड रहता है, तो ये फिल्म इंडस्ट्री के रिलेटेड है, तो ये आपका known as the academy award भी है, ये चीज़ आपने याद रखना है। आपको ऑस्कर के बारे में पता होगा, the most famous international award गिना जाता है ये। Bharatanatyam dance is classical dance of which state, तो ये कौन से स्टेट का है भरतनाट्यम हमने पढ़ा था, that is it is related to the Tamil Nadu, ठीक है। ये भी मैं आपको हमने आर्ट एंड कल्चर में कवर किया हुआ, मैं बता दूं। और ये सिंपल बेसिक सा क्वेश्चन आगे मैं कहूंगा कि एसडीजी आपने कौन सा टारगेट है कि कौन से ईयर तक कंप्लीट करें, दैट इज 2030, ठीक है। तो ये थे कुछ क्वेश्चन, आगे हम बात करते हैं। तो value of milk, value of king, East India Company की अगर बात करें तो ईस्ट इंडिया कंपनी कब एस्टेब्लिश हुई थी? ऑन द दिसंबर थर्टी वन, दिसंबर थर्टी वन सिक्सटीन हंड्रेड, ठीक है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के ऊपर क्वेश्चन है, थॉमस कप रिलेटेड टू, अभी मैंने आपके सामने वीडियो लानी है तो आप उधर जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख के बताओगे कि थॉमस कप कौन से गेम के रिलेटेड है, तो ये आपने पूछना है, आंसर कमेंट करना है। तो Himadri is also known as, अब हिमाद्री भी हमने अगर बात करें, हमने जब ज्योग्राफी पढ़ी है तो उसमें हमने पढ़ा है हिमालयाज के बारे में, हिमालय को तीन हिस्सों में बांटा है, तो the top most, the largest, the loftiest mountain are Himadris. तो हिमाद्री के जो बाकी नाम है दैट इज ग्रेट और इनर हिमालय जिसे बोला जाता है, तो ये इधर पूछा गया। Flow of river from Amarkantak tuberculosis cause, ये आपसे इधर क्वेश्चन पूछे गए। तो ये भी एक बच्चे ने भेजा है, उन्होंने तो पूरा पेपर ही भेज दिया, मैं बता दूं तो उन्होंने, चलो अच्छी बात है, ये सभी की हेल्प करनी चाहिए, मैं बता दूं। तो यूएनईपी की हेडक्वार्टर्स उन्होंने बोला है, यूएन के बोला है, green revolution which crop created Thomas Cup, ठीक है। तो माई फादर ड्रीम बुक इन्होंने लिखी है, Thomas Cup is given which field, Oscar award हमने अभी पीछे डिस्कस कर चुके हैं सारे क्वेश्चन, आप पढ़ सकते हो, मैं इसको ना TELEGRAM पे शेयर कर दूंगा, या अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो अभी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, TELEGRAM पे भी मैं शेयर कर दूंगा, ठीक है। EPROM की फुल फॉर्म, DSS की अभी हमने फुल फॉर्म डिस्कस की। तो इस तरह के कुछ क्वेश्चन पूछे गए, आप देख सकते हो जो GK with special reference to J&K था, तो आज का एग्जाम थोड़ा मॉडरेट लेवल का था, मतलब ना डिफिकल्ट था ना बिल्कुल ही ईजी था। तो आप देख सकते हो बिल्कुल ही जो इसमें इकोनॉमिक्स थी, इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन बच्चों को नहीं याद, क्योंकि वो थोड़ी सी डिफिकल्ट लेवल की आई है, थोड़े से आप कह सकते हो इकोनॉमिक्स के जो क्वेश्चन आए हैं that is numerical based, numerical based एक दो बच्चे कह रहे हैं कि क्वेश्चन आए हैं, तो उसको आप थोड़ा सा ध्यान से कीजिए, ठीक है। उन्हीं क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिए जो आपको आते हैं। ऑब्वियसली बात है इस पेपर में इकोनॉमिक्स तो मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, इकोनॉमिक्स और स्टैट्स 25 नंबर की है, वही आपकी सिलेक्शन सेलेक्ट करेगी, लेकिन बाकी सेक्शन भी इंपॉर्टेंट। तो मेरे एंड से जितना हो सका आपके लिए क्वेश्चन आपके लिए सामने लेके आया तो मैं इधर ले आया हूँ, क्योंकि बच्चों को अपने खुद भी इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन याद नहीं, तो जीडीपी की बात करें तो जीडीपी के ऊपर क्वेश्चन आए शायद। तो एंड में मैं यही कहूँगा कि जब भी आप एग्जाम देते हो ना, फ्री ऑफ माइंड दिया करो, ज़्यादा मतलब कि अगर आप अपने ऊपर स्ट्रेस दोगे, बढ़िया गलती कर देते हो। मुझे बहुतों के फ़ोन ऐसे आते हैं, सर उधर मैं फेंट हो गया, सर मेरा उधर आंसर मुझे आता भी था, मैं वो उधर गलत कर आया हूँ। अगर आप कामनेस से धीरे सोच समझ के आंसर दोगे तो आपको उधर आंसर अपने आप आपको पता चलेगा। अगर आप उधर नर्वस हो जाओगे, आपके जो आते भी होंगे वो भी आपके गलत हो जाएंगे। तो मैं एंड में यही कहूँगा कि आने वाली शिफ्ट है जिनकी भी है उनको ऑल the best. आपके जो आने वाले एग्जाम है उधर हमारे उसकी प्रिपरेशन करा रहे हैं, आपकी JKPSI की भी हम बड़ी जल्द आपकी प्रिपरेशन स्टार्ट करने वाले हैं। तो जो भी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब इधर अगर हम बात करें तो जो एग्ज़ाम का जो लेवल रहा तो वो मॉडरेट ही रहा है, ना ही ईजी था ना ही डिफ़िकल्ट था, ठीक है। तो एग्ज़ाम आज भी मॉडरेट रहा, ये अच्छी बात है कि सभी जो शिफ्ट्स हैं कि सभी बराबर की शिफ्ट्स हैं, कोई ऐसा नहीं कि कोई बिल्कुल ईजी आ रही है कोई बिल्कुल डिफिकल्ट आ रही है, ठीक है। सभी की सभी शिफ्ट, ये JKSSB की इस बारी मैं कहूँगा कि आ, मानना पड़ेगा कि उन्होंने जितने भी अभी शिफ्ट्स निकाली हैं वो मॉडरेट लेवल की रखी है। तो ये आपको बता दूं आज का एग्जाम भी मॉडरेट था। तो जो भी चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे एंड से जब भी कोई भी न्यू वीडियो अपलोड हो आप तक सबसे पहले पहुंचे।